हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको माय लोग ये 2021 की एक चाइनिस रोमांटिक मूवी एक्स्प्लेंट करने वालाव एक बहुत ही ब्यूटिफुल ची मूवी है तो अंदक इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अब बिना किसी तरीक है एक्सप्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन ग्यारेक्टर जाव को लेखते हैं जो एक स्विमिंग इंस्ट्रक्टर है आज उसे अपने हाई स्कूल की गल्फरेंड का लेटर मिलता है उसका नाम थ जादा रहता था एक दिन जब उसका इसी तरीकी से जगड़ा चल रहा था तभी अचानक से उसके सामने यंग आई उसे देखते ही उसे उसे प्यार हो गया वह बेचाना मार खाते काते भी हस रहा था उसे पनीश्मेंट देने के लिए ऑफिस में बुलाय जाता है तभी वह यंग आए यंग का अभी-अभी यहाँ पर ट्रांसफर हुआ है तो यहाँ क्यों न्यूश्टूरंट थी जाओ उसे बात करना चाहता था उसके पास आया और कहता है अगर तुम्हें यहाँ पर किसी भी हेल्प की जरूरत हो तो मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हो यंग ने ज के यंग को पसंद करने लगता है जब जाओ यंग के साथ तब यंग को उस जांद कर परोज ही व Those ईव से यहाँ से बाहर चलते जाओ तो बहुत हुष हो गया था यंग उसे एक रिस्ट्रावण में लेकर आए जाओ उपना UMP्प्रेशन जमाने के लिए उसके आदा तुम् जहाव में और उसमें फाइट हो गई थी फाइट के बाद रेस्टरांट में आकर जहाव यंग से कहता है तुमने अगर सब को बता दिया कि मैं तुम्हें कोई भी परेशान नहीं करेगा यंग कहती कि तुम बहुत फाइट करते हो मुझे फाइट करने वाले लड़के पसंद नहीं है जहाव ने कहा कि अगर मैंने फाइटिंग छोड़ दी तो फिर क्या यह दोनों बात ही करें थे तभी कैप्टन फिर से यहाँ पर वापस आ गया वो ने फिर से तकलिव देता इससे पहले यंग ने उसे कहा कि जहाव मेरा बॉइफ्रेंड है इस बात पर कैप्टन पिले नहीं करता अगली दिन जब दोनों स्कूल में तो जहाव के उपर उसने मिल फेका अब यंग के लिए जहाव उसे फाइट नहीं कर सकता उसके पास गया और कहा क्या तुम मुझे कूल हो जहाव से कहता है कि मैं मान लेता हुग कि तुम कूल हो मजे तुमसे कुछ ये फाइट ही नहीं करनी है अगर हम हर चीज के लिए जानवरों की तरह फाइट करते रहें तो इसमें कुछ भी मजा नहीं आएगा कैप्टन बुशता है तो अब हम फिर क्या करेंगे जाव कहता है हम स्विमिंग की कॉम्पटिशन लगा सकते हैं कैप्टन ने उसे डील दी कहा कि अगर मैं जीच जाता हूँ तो यंग को एक पोस्ट कार्ड अपने पीट पर रखना पड़ेगा इसमें लिखाओगा कि वो मेरी गल्फरेंड है जाव कुछ बोलबा था इससे पहले यंग इसे एक्सेप्ट कर लेती है यंग ने जाव से कहा कि अब जाव और स्विमिंग के लिए प्रैक्टिस करो यंग के लिए जाव कुछ भी कर सकता था तो दिन रात उसने प्रैक्टिस की इन दिनों में वो यंग का अच्छा फ्रेंड भी बन गया था एक दिन जब दोनों रेश्टार्ण पर आये तो वो बन था वही बेटकर बाते करते है यंग ने जाव से पूछा तुम उने फ्यूचर के बारे में सिरियस क्यों नहीं हो क्या तुम हमेश्व स्विमिंग ही करना चाहते हो जाव कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जाव के बास सचूच में अपने फ्यूचर के बारे में कुछ भी प्लान नहीं थे यंग कहती कि मेरा गोल है मुझे फैशन डिजाइनर बनना है और इसके लिए बहुत ही हाट मेनत करती है बाते करते करते इनकी टीचर निने देख लिया स्कूल बंग करकर ये आये हुए थे तो वेसे ही भागने लग गये अजानक से बारी शुरू हो गे जाओ यंग को हाथ पकड़ कर अपने घर लेकर आता है कपड़े सुखाते हुए यंग ने जाओ का रूम देखा उसमें उसे एक पॉन की सीडी मिलती है जाओ कहता कि मेरे फ्रेंग की है मेरी नहीं है यंग ने पुछा कि तुम सब लोगी कब से देखते हो जाओ ने कहा कि रात में 11 बजे के बाद हम देखने लग जाते है यंग एक्च्वल में उसका एज पूछ रही थी तो इस बात पर वो बहुत अस्ती है इस पर उसका बहुत मज़ाग लेती है बैचारे जाओ को बहुत इंबरेसिंग लगा था अब अगले दिन इनका स्विमिंग का कॉम्पटिशन था इसमें जाओ ने बहुत फाइट दी फिर भी कैप्टन ही जीता था अब यंग को इसके बैक पर कि वो कैप्टन की गल्फेन ऐसा लिखना पड़ेगा उसने ओल्डेडी लिखकर रखा था पर जाओ के साथ हसी खुश की यहां से हो चली जाती है जाओ ही उसका फ्रेंड है और कोई भी चीज इसे डिनाई नहीं कर सकती है इसके बाद ये दोनों बीच पर आए यंग जाओ का एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा पिक्चर बनाती है इन दोनों का एक बहुत ही ब्यूटिफुल था ये वीच करते हैं कि इनकी लाइख हमेशा ऐसी ही रहे अचानक से यंग ने हाइवे पर अपने फादर की कार देखी और इसे वो बहुत ही जादा डिस्टब हो गए अगले दिन वो स्कूल भी नहीं आई जाओ उसके लिए परिशान हो गया और रात में उसके घर आ जाता है घर पर उसने देखा कि यंग के फादर ने सब कुछ तैसनेस किया था यंग और उसकी मदर रो रही थी यंग के फादर टरंग थे और ने से बचने के लिए इस टाउन में वो आय हुए थे जाओ ने सब देख लिया तो यंग उसे जाने के लिए कहती है रात में यंग ने जाओ को कॉल लगया वो कहती है मुझे नहीं लगा था कि मेरे फादर हमें इतनी जल्दी ढून लेंगे वो जाओ से मिली जाओ उसकी लाइफ में आया इसके लिए थैंक्फुल थी इसके बाद फिर से ओ ट्रांसफर होकर इस टाउन से चले गए थे इस फोन कॉल के बाद भी बारिज में जाओ उसे ढूनने के लिए निकल पड़ा था और उसे ओ ढूनने पाता उसके बाद हम देखते हैं कि कुछ साल बीद गया है जाओ एक कॉम्पिटर सेंटर में एड्मिन का काम करता है उसे वेज़े भी पड़ाई में इंटेस नहीं था तो कॉलेज के लिए उसने अपलाई भी नहीं किया एक दिन उसका कॉलेज का फ्रेंड उसे मिलने के लिए आया उसके पास आइफोन का न्यू मॉडल था तो उसे वो दिखाता है इसमें जाओ अलग-अलग पिक्चर देख रहा था उसकी उनिवसिटिक है उसमें उसे यंग दिखिए उसे देखकर वो बहुत खुश हुआ अब वो डिशाइड करता है यंग जिस कॉलेज में है उसी कॉलेज में वो भी जाएगा घर आकर अपने वीडियो गेम्स की सारी सीडिस को उसने फेक दिया अब वो सिरिसली स्टडी कर रहा था उसने दिन रात मेहनत की तो फर्स साइम में उसे पहचान भी नहीं बात जाओ जब उससे आकर मिला तूसे अच्छा लगा था अब कॉलेज में भी यंग फैशन डिजाइनिंग सीख रही थी यंग उसे बुछती कि तुम यूनियोर सिटी में कैसे आ गए जाओ कहता है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ वो यंग के साथ अच्छे से टाइम स्पेंट कर पाए इस वज़े से उसने गल्स की टीम में साइन अप कर लिया था यंग को उसके लिए बुरा रखता है और हो गहती है मेरा अल्टरी एक बॉइफ्रेंड है बैचारे जाओ को बहुत बुरा रखा अपने फ्रेंड से उसने यंग के बॉइफ्रेंड के बारे में इन्फॉर्मेशन निकाली उसके बॉइफ्रेंड का नाम था चाइंग और चाइंग एक फुटबॉल की टीम में था जाओ ने लड़कियों की टीम में साइन अप किया है तो उसे भी चाइंग के लिए चीर अप करना पड़ता है जाओ की हलत देकर उसके फ्रेंड उसे बहुत चिडाते है नेक सिन में हम देखते हैं यंग और जाओ जब रस्ते से जा रहे थे तो एक लड़की अपना बैक पकड़ कर भाग रही थी उसके पीछे और एक लड़का था जिससे उस लड़की को बचा लेते हैं अगली दिन जाओ के फ्रेंड ने उसके लिए बॉन की डिवीडिस लाई थी उससे कहते हैं आते वक्त हमें यंग भी मिली थी उससे हमने इस पारसल पर साइन भी ले लिया है सब मिलकर इस पर हसने लगे तबी डोर पर पुलीस आ गए थे जाओ और उसके फ्रेंड को लगता है कि इलिगल डिवीडियों उन्होंने बाई की थी इसी वज़े से पुलीस उन्हें नेने के लिए आये हुए है पुलीस जाओ को अरेश्ट कर लेते और उसके साथ यंग को भी उठा लेते है जाओ ने सारी सीचुएशन यंग को बता है उसे लगा इन डिवीडियों की वज़े से वो अरेश्ट हुए है पर इसके बीची रीजन कुछ अलग था एक्चुल में जिस लड़की को उन्होंने बचाय था वो छोड थी जिस आदमी को उन्होंने मारा था यह उसका ही बैक था इसी वज़े से इन्हें जेल में डाल दिया जाता है इस सिचुएजन पर वो जेल में भी बहुत हसे जाओ यहाँ पर यंग से पुछता है कि तुम और तुमारा वाइफरेंड कैसे मिले थे यंग ने कहा कि यहाँ पर मैं इंडरास एक्जाम देने के लिए आई हुई थी वही पर वो एक दुसरे से टकरा गये यह एक्जाम देने के लिए यंग बहुत ही नर्वस थी तो चैंग ने उससे कहा था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम पास हो जाओगी और हम दोनों फिर से यही पर मिलेंगे चैंग स्टडिस में भी बहुत स्मार था जो सिक्यूरिटी यंग को हमेशा से चाहिए थी यह चैंग आसानी से दे सकता है जाओव ने रियलाइस किया कि उसका प्यार कितना सिल्फिश था उसने कभी भी यंग को क्या चाहिए इसके बारे में सोचा नहीं था वो उसे ज़रा दूर रहने की कोशिश करता है पर यह बात वो कर नहीं पाता उसने अब डिसाइड किया था कि स्विमिंग में वो अपना करियर करेगा यंग का एक दिन बढ़ रह था तो उसे बुच्छता है कि आज तुमने क्या किया यंग कहती कि मैं बहुत ही भीमार हूँ तो कुछ भी सेलिबरेट नहीं कर पाई आज टाउन में जाकर मुझे फायरवक्स देखने थे पर वो भी मैं कर नहीं पाई जाओ को फिर आइडे आता है वो फायरवक्स लेकर आया और होस्टेल की टेरेस पर जाकर इस फायरवक को जला देता है यंग की विश उसने कम्प्रीट कर दी थी यह इतना ब्यूटिफुल लग रहा था कि सारा होस्टेल बहार आ चुका था इसी रोमेंटिक सेट्टी में जो लड़की किसी से प्यार कर देते उसे वो कनफेस कर देते है एक दिन जाओ जब लाबररी में था तो चैन को किसी और लड़की के साथ देखता है चैन उस लड़की के साथ मिलकर होलीडे प्लान कर रहा था जाओ समझ गया कि उसके साथ उसका चक्कर है चैन ने एक्च्वल में यंग को प्रॉमिस किया था कि अगर वो फुटबॉल का गेम जीतता है तो हॉलीडे पर उसके साथ चलेगा अब इसके बाद हम इसी गेम को देखते है और इस गेम को चैन जान बुश कर हार रहा था जाओ ने इस सब देखा और यंग को सारी चीज़े बताने की कोशिश करता है पर यंग इस बात मानती नहीं जाओ ने कोसे का कि आज गेम मुझे खिलने दीजिए जब वो खिलने लग जाता है तो स्लोली स्लोली गोल करने लग गया था गोल करने के बाद सेलिबरेट करने के लिए चैन उसके पास आया जाओ चैन बर बहुत जादा गुसा था क्योंकि यंग उसके बाद मान नहीं रही थी उसने यंग को एक बार प्रॉमिस किया था कि कभी भी वो फाइट नहीं करेगा पर आज उसे लग रहा था करना पड़ेगा आज कल उसके एक अमेर गल्फरेंड भी है उसके फ्रेंड उसे एडवाइस करते हैं किस लड़की से शादी कर लेना तुमारी लाइफ बदल जाएगी एक दिन ऐसे जाओ उपने फ्रेंज के साथ हैंग आउट कर रहा था तब उसने यंग को देखा उसका पीछा करता है तो उसे पता चला यंग एक मॉडल बन शुकी है आज वो एक अर्वरडाइसमेंट की शुटिंग कर रही थी तो जाकर उसे मिला और यंग को भी उससे मिलकर अच्छा लगा था जाओ से बुछता है कि तुम मॉडलिंग क्यों कर रही हो यंग ने कहा कि फैशन सीखने के लिए मुझे अलग कंटर में जाना था पर उसके फादर भीमार पड़ गये तो इस वज़े से इसी कंटर में उसे रहना पड़ा उसने फिर मॉडलिंग ही स्टार्ट कर दी थी जाओ को भी उसका करियर अच्छा लगता है पर हो जाता था यंग जिस चीज में पैशनेट है यही चीज उसे करनी चाहिए यानि फैशन डिजाइनी बातो बातो में जाओ को पता चला यंग एक अलग सीटी में अड़ोटाइजमेंट शूट करने के लिए जाने वाली है वो अपनी गल्फिंट से ब्रेग अप कर लेता है वो उसके साथ ही आता है एक दिन यंग की शुटिंग अच्छी नहीं गई थी जाओ ने उसे घर पर ड्रॉप किया और यंग को उसके ओल्ट राइंज दिखा है यंग भी रेलाइज करती है कि अपने पैशन को उसने मिस किया है आज जब वो और एक शूट के लिए जा रही थी तो से अपने डारेक्टर का कॉल आता है यंग की जगा पर उन्होंने और लड़की को छूज कर लिया था इस बात से बीचारे बहुत ही अफसेट हो गए जाओ उसे चीर अप करने के लिए सी के पास लाइट हाउस में लेकर आता है या इंटर होना मना था तो यंग डर रही थी जाओ ने का हम अल्रेडी जेल जाकर आये हमें क्या डरना सी के पास आकर एडारेक्टर को बहुत गालिया देते है जाओ के कंपनी में यंग का मोड भी बहुत ही अच्छा हो गया था ये जब हाई स्कुल में थे तो आपने सारे मोमेंट्स याद करते है ये याद करते हुए जाओ यंग के करीब आ गया था यंग को ये ज़रा गलत लगता है और यहां से हो चली गए इसके बाद एक विक बीद गया था और इन दोनों ने कुछ भी बात नहीं कि जाओ यंग को कॉल करकर बताता है कि मेरा कॉमपिडिशन है मैं चाहता हूँ कि तुम इसे देखने के लिए आओ कॉमपिडिशन की रात आए अचानक से बहुत ही जादा तुफान आने लग गया था टीवी पर न्यूज आती है कि एक ब्रीज पर कुछ लोग फसे हुए है उन्हें निकालने की कोशिश हो रही है यह वही लोग है जो कॉमपिडिशन देखने के लिए आ रहे थे जाओ को लगता है कि इनी लोगों में यंग भी होगी वो अब तक शोर नहीं था वो स्विंग पूल के पास तो आ गया पर यंग का खयाल उसके मन से जानी रहा था यह कॉमपिडिशन वो ऐसे ही छोड़कर यंग को ढुड़ने के लिए निकल बढ़ता है यंग भी इस बारिश में उसी के पास आ रही थी जाओ ने कहा कि तुमारा नंबर लगनी रहा था उसके लिए बहुत ही वरी कर रहा था मैं तुम्हें इस तरीके से खो नहीं सकता हम जब से मिले तब से बहुत बात जुदा हो गया है मैं फिर से तुम्हें खोना नहीं चाहता यह बात सुनकर यंग भी उसे गले लगा लेती है यंग ने कहा कि हमें कॉमपिडिशन में वापस जाना चाहिए देखते हैं कि क्या तुम्हें सेकंड चाहस मिल पाता है यह जाही रहे थे तभी उपर से एक चीज यंग को लगने वाली थी तो उसे बचाने के लिए जाव उसके सामने आ जाता है इस वज़े से उसका हाथ फ्रैक्चर हो गया था अब वो लंबे समय तर स्विमिंग नहीं कर बाएगा यह बात यंग को जरा अपसेट कर रही थी तो जाव न उसे का तुम मेरे साथ हो मुझे किसी भी चीज की जरूरत नहीं है इसके बाद इनकी रिलेशनशिप बहुत अच्छे से डेवलप हुई थी एक साथ यह रहने लग गया थे यंग लेट नाइट काम करती तो जाव हमेशा उसे सपोर्ट करता यंग खुश है तो वो भी बहुत ही खुश था स्लोली स्लोली जाव का भी हैंड रिकोर होने लग गया था एक दिन चलते चलते हैं दोणों वेडिंग डेस के शौप तक आया यंग ने इन दोनों के लिए रिंग बाए की थी जो जाव को दे देती है उसने कहा कि मैं हमेशा हम दोनों के लिए रिंग बाए करना चाहती थी जाओ उसे प्रामिस करता है कि सब कुछ ठीक हो जाने के बाद एक दिन में तुमारे लिए डायमंड रिंग लेकर आऊंगा अब जाओ को फिर से स्विमिंग करने थी इसके बारे में ओपिनियन लेने के लिए वो डॉक्टर के पास आ है डॉक्टर उसे कहते हैं तुमारा हाथ बहुत अच्छी दरीके से रिकोर हुआ है पर अब तुम स्विमिंग नहीं कर सकते हैं जाओ को एबात सुनकर बहुत बुरा लगा जो करियर वो बनाना चाहता था अब वो नहीं बना पाएगा अलग-अलग जगा पर जाकर वो जॉब ढ़ने की कोशिश करता है पर कहीं भी उसे जॉब नहीं मिलता उसके फाइनाशल सिजुएशन भी बहुत ही खराब हो गई थी यंग को जॉब था वो यहा का रेंट वेगरा पे कर सकती है पर जाओ को यह बात अच्छी नहीं लगती उसे लगता है कि उसे खुद अपने आपको सपोर्ट करना चाहिए एक दिन यंग जाओ को शॉपिंग मौल लेकर गए एक शर्ट उसे वो पहनने के लिए गयती है जाओ ने नोटिस किया कि जब है हाई स्कूल में थे यंग ने उसकी जो ट्राइंग बनाए थी यही डिजाइन इस शर्ट पर है यंग की डिजाइन कंपनी को बसन आई थी और इसे मास प्रोडक्शन में उन्होंने डाल दिया है जाओ यंग के लिए खुश था पर इन दोनों के फ्यूजर को लेकर वो वरी करने लगता है एक दिन अवने फ्रेंड से मिलने के लिए गए हुए थे एक फ्रेंड शादी करने वाला था तो यही बात वो यंग और जाओ से भी पुशते है इस बात को लेकर जाओ अपसेट हो गया वो यंग को बताता है कि मेरे पास जाओ की जौप भी नहीं है आज कल उसके साथ कुछ भी सही से हो नहीं रहा वो इस कंडिशन में यंग से कैसे शादी कर सकता है यंग ने कहा कि मुझे कुछ भी फर्ग नहीं बढ़ता चलो हम शादी कर लेते है जाओ को यह मजग लगा और यहां से वो चला जाता है आज कल यंग के फादर जरा बिमार थै तो उनकी डेथ हो जाती है इनके सारे फ्रेंड इन्हें मिलने के लिए आये हुए थै जब जाओ फ्रेंड से बात कर रहा था तो गहता है कि अगर मैं मेरे हैस्कुल में यंग से ना मिलता तो मेरी लाइफ क्या होती उसे लाइफ में अच्छा फ्यूचर नहीं दे सकता तो इस वज़े से उससे मिलना भी रिग्रेट कर रहा था ये सारी बाते पीछे से यंग ने सुन ली वो उस वार बहुत ज़्यादा अपसेट हो के गहती है मेरे फादर भी हमेशा दूसरों को दोज दे दे थे हमने उनसे कभी भी कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं किया था फिर भी मेरी मदर को बहुत मारते थे यंग से मिलना जाओ ने रिग्रेट किया इस बात से यंग बहुत ही ज़्यादा हर्ट थी जाओ ने अपनी गलती रियलाइस किया उसे माफी मांगी फिर सेजा कुछ भी नहीं होगा इस सब प्रॉमिस किया पर फिर भी यंग अब मानने वालों में से नहीं थी यंग जाओ को कहती है कल इंटर्व्यू पर जाना अच्छे से ट्राय करना किसी और के लिए नहीं तो खुद के लिए इसके बाद वो उसके लाइफ से चली गई वो जाओ को एक लेटर लिख कर गई थी उसमें लिखा था कि मैं सारी चीजों को रिग्रेट कर दियो मुझे तुम्हें हाई स्कूल में अच्छी तरीके से टीट करना चाहिए था हमने जो टाइम वेस्ट किया वो वेस्ट नहीं होना चाहिए था तुम मुझे मिलना रिग्रेट कर दो इस बात को मैं जाने नहीं दे सकती अगर हम एक साथ रहे तो हमेशा एक दुसरे को हर्ट करते रहेंगे ये बात वो नहीं चाहती थी अब इसके बाद जाओ ने अपने खुद के लिए एफ़र्ट डालना स्टार्ट कर दिया वो फिर से कॉलेज में वापस जाकर एक स्विमिंग टीचर बन जाता है अब उसके बाद अच्छा जवाब था सब कुछ ठीक था पर फिर वो यंग को हमेशा याद करता है एक दिन उसे यंग से लेटर मिला और इस लेटर में यंग की शादी होने वाली है तो उसका इन्विडेशन था वो उसे भुला कर लाइफ में आगे बढ़ना चाता था तो अपने फ्रेंड से हेल्प लेता है सबने मिलकर एक बोट बूग की और इंशर किया कि जवाब यहाँ से भाग ना पाए जब वेडिंग डे आता है तो जवाब बहुत ही ज़ादा डिस्टर्ब हो गया था वो यंग को अपने लाइफ से इस तरीके से जाने नहीं दे सकता नदी से तेरते होए वो जमिन तक आ गया डारेकली यंग की शादी पर वो पहुच जाते है यंग के साथ उसकी फ्रेंड्स थी पर जवाब के फ्रेंड्स उन्हें बाहर लेकर जाते है जवाब ने जब यंग को देखा तो बहुत ब्यूटिफुल लग रही थी यंग को खुच देखकर उसे बहुत अच्छा लगता है वो फिर से यंग की खुशी चिनना नहीं चाहता था इसे बहुत ही प्यार करता है और हमेशा खुशी देखना जाता है वो यंग को थेंक्यू गएता है उसके लाइफ में आने के लिए उसे यह सारे ब्यूटिफुल मुमेंद्स देने के लिए यंग ने भी अब उसे माफ कर दिया था वो भी उसे थेंक्यू कहती है जो टाइम इन्होंने एक साथ स्पेंड किया ये दोनों के लिए बहुत स्पेशल था जहाव यंग को अपनी लाइफ के लिए बेस्ट आफ रग करकर यहां से चला जाता है वो उसे उसकी खुशी चीनना नहीं चाता था और इसी मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है